नमस्कार दोस्तों सुवागत है आप सभी का रोई ट्रेजर यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि PUBG मुबाइल लाइट का जो नया अपडेट आया है 0.5.1 उसको कैसे डाउनलोड करें तो कई लोग बोल रहें कि उनका प् लुकार सकते हो अरोट करना है यह पसे ब्राइट को सब्सक्राइब ऐसी UPC browser आप खोलिए, okay, UPC browser खोलने के बाद यहां पे दोस्तों उपर यी उपर आपको paste कर देना है एक जो है, एक link जो आपको description में मिल जाएगा, वीडियो की description में आपको एक link दे दूँगा, तो इसको paste करना है, फिर simply go में click करना है, तो इस तरह का एक apk pure का website खुलेगा इसमें आप देख सकते हो 0.5.1 version है तो ये एक x apk file है दोस्तों apk file नहीं है जो कि आप direct download करके install कर सके तो ये एक x apk file है इसको install करने का एक तरीका होता है एक x track करने का तो वो बताऊंगा step by step तो इसलिए कह रहा हो ध्यान से देखना फिर बात में बोलोगे कि हमारे ये error आ रहा है या वो error आ रहा है तो फिर क्या करना है दोस्तों आपको simply यहाँ पर click करना है download में और आपका जो है game download होना start हो जाएगा देख सकते हो आप यहाँ पर download करना है यह file यह 266 MB का है अब download करने के बाद आपको home screen में जाना है दोस्तों अब यह archiver जो हमने download किया है यह archiver app इसको open करना है सबसे पहले है तो इस तरह का home screen रहेगा इसका आप ध्यान रखे जो file आपने download किया है वो कहां है आप मैंने UC browser से download किया तो मेरा UC downloads में आएगा अगर आप Chrome से download करोगे तो आपका download folder में आएगा तो मैंने UC downloads से किया है तो scroll down में करूँगा और UC downloads folder में जाऊँगा यह रहा UC downloads और यह रहा हमारा file PUBG Mobile Lite 0.5.1 तो दोस्तों हमें अब क्या करना है इसको एक बार click करना है तो इस तरह का option आएगा हमारे पास view extract here या फिर extract test तो extract करने लगेगा पूरा file को बस कुछी seconds लगेंगे दोस्तों सो ध्यान से देखना ओके सो extract अब हमें कर दिया है हमारा file को extract कर दिया है अब क्या करना है दोस्तों हमें AP के file को install करना है जो 32.81 MB लिखा हुआ है उसको एक बार click करना है open में फिर click करना है तो इस तरह का option आए ध्यान से देखिएगा दोस्तों ओके यहान से देखिए और सुनिएगा पहले इसको install करना है इसको open नहीं करना है इंस्टॉल करने के बाद पहले इसको install करना है फिर हमें done पे click कर देना है अब आप ऊपर notice करोगे एक android करके एक folder आ रहा है उपर जो हमने extract किया तो एक folder बना करना है copy करने के लिए क्या करना पड़ेगा कुछ seconds के लिए 2-3 seconds के लिए इसको click करते रहे है दोस्तों ओके तो इस तरह का option आएगा तो हमें यहां पर चौथे नंबर पर copy का option आ रहा है ना copy लिखावा रहा है यहां पर चौथे नंबर पर copy पर क्लिक करना है ओके आप copy हो आप उपर ही उपर आप देख रहे होंगे कि OBB लिखावा रहा है OBB, UC, Downloads, Android ऐसा कुछ यहां पर हमें click करना है ओके जैसे यहां पर हम click करेंगे तो हमारे पास 3-4 option मिलेंगे device memory, download, music etc. तो हमें device memory में जाना है device memory में जाना है device memory में आप हम जाएंगे उसके बाद हमें तीसरे चोथे या पांचवे नमर पर हमें एक और Android folder देखने को मिलेगा तो Android folder में हम click करेंगे, Android folder में हमें click करने के बाद कुछ और folders मिलेंगे लेकिन हमें open करना है OBB folder को, OBB, OBB folder को open करना है यहां पर, अब यहां के इसके अंदर हमें paste कर देना है वो file जो हमने अभी अभी copy किया है वो paste करने के लिए दोस्तों नीचे आप green वाला एक छोटा सा circle देख रहे हो, यहां पर आपको click करना है, तो simply यहां पर क्या करेगा, यह paste करना start कर देगा, जो file हमने copy किया है, तो इसका version है 8415, तो दोस्तों अब जो हमने copy किया था, वो यहां पर paste कर दिया, आप simply क्या करना ह आप notice करोगे हमारा यहां पर pubg mobile light जो है आ गया होगा, यह रहा pubg mobile light, तो यह इंडिया में launch हो गया है, लेकिन play store में नहीं आया, तो हमें DNS या VPN की जोरवर रर्त नहीं पड़ेगी, आपके सामने game को open करता हूँ, तो यह रहा, game अब open हो रहा है, pubg mobile light नहीं लिखावा रहा ह इसमें light भी लिखावा आता है अक्सर, पहले लिखावा आता था बट इसमें pubg mobile light नहीं लिखावा रहा है, तो पहले मेरा device जो है Xiaomi Mi A1, Mi A1 उसमें support नहीं करता था, I hope इस बार support कर ले, let's see क्या बोलेगा यह, तो पहले मेरा device में Xiaomi Mi A1 जो है उसमें support नहीं करता था, क्योंकि 4GB RAM का phone है मेरा, यह special 1GB and 2GB RAM वाले device के लिए launch किया है, so guys, जैसे कि मैंने बताया, आपको play store में अभी site नहीं मिलेगा यह, जैसे मैंने बताया, वैसे आप download कीजिए, official, हला कि यह अभी भी official version नहीं है, beta है, इसमें लिखा, नीचे लिखावा आ रहा है, the game is still under beta testing, this build does not represent the final version, अभी भी आना बाकी है, कुछ एक अध मेने के बाद, so यहाँ पर यह सक हो जा रहा है, आज मेरे ख्याल से loading हो रहा है, तो ऐसे दोस्तों आप जो है, latest version, PUBG Mobile Lite का latest version, download कर सकते हो, और, okay, so मेरे को पता नहीं, और कौन-कौन से device के लिए अभी support कर रहा है, तो मैंने इस से पहले open किया था, तो उसने बताया था, कि आपके device में PUBG Mobile जो बड़ा वला version है, वो आराम से चल जाएगा, तो आप वो खेले, ऐसा करके भी दिखाया था, तो let's see, आपके device में तो मेर लाइक जरू करना चाहिए, क्योंकि ऐसे trusted videos, हमेसा trusted videos आप लोगों के लिए लाता हूँ, मेहनत करके, धून ढानके, तो एक like, और चैनल पे नहीं आये तो subscribe कीजेगा, bye, take care, have a great day.